दोस्तों, सुबह यानी दिन का वह समय जब हमारी सब इंद्रियों में एक परिमित शक्ति और ऊर्जा होती है, हमारा मन, मस्तिष्क और हमारी आत्मा एकदम तरोताज़ा महसूस करती है। परंतु यदि किसी कारणवश हम दुखी होते हैं और हमारी मानसिक स्थिति ठीक नहीं है तो इसका असर हमारी इंद्रियों पर भी पड़ता है। सुबह का समय हमारे लिए बहुत ही महत्वपूर्ण समय होता है, क्योंकि हमारे दिन की शुरुआत यदि तरोताज़ा होती है तो हमारा पूरा दिन भी अच्छा गुजरता है। शास्त्रों में भी सुबह का समय अति महत्वपूर्ण माना गया है। हमारे शास्त्रों में कुछ ऐसे काम बताए गए हैं जो सुबह उठकर यदि सबसे पहले किए जाए तो हमारे पूरे दिन पर इसका सकारात्मक प्रभाव पड़ता है और पूरा दिन अच्छा गुजरता है। परंतु शास्त्रों में कुछ ऐसे कामों का जिक्र किया गया है जिन्हें सुबह उठने के तुरंत बाद भूल से भी नहीं करना चाहिए, क्योंकि इससे हमारा पूरा दिन खराब गुजरता है और इसका नकारात्मक प्रभाव हमारे जीवन पर पड़ता है। यहाँ तक कि हमारे सारे बनते काम भी बिगड़ने लगते हैं। आज हम आपको ऐसे ही कुछ कार्यों के बारे में बताएंगे जिन्हें सुबह उठने के बाद मनुष्य को भूल से भी नहीं करना चाहिए, नहीं तो इसका प्रभाव उसके मानसिक, आर्थिक और सामाजिक स्थिति पर भी पड़ सकता है। तो आइए जान लेते हैं कौन से है वो काम। सबसे पहला काम वाद विवाद करना। सुबह उठकर सबसे पहले अपने इष्ट देवता को हाथ जोड़कर आराधनापूर्वक नाम स्मरण और मंत्र उच्चारण करना चाहिए, ना कि किसी प्रकार के अपशब्द मुंह से निकालने चाहिए। अपने गुस्से पर नियंत्रण रखने के लिए प्रभु का नाम स्मरण करें और वाद विवाद तथा लड़ाई झगड़े से बिल्कुल दूर रहना चाहिए। सुबह के समय हुए झगड़े का हमारे मन मस्तिष्क पर पूरे दिन असर रहता है और हमारा किसी भी काम में मन नहीं लगता, बल्कि बनते काम भी बिगड़ जाते हैं। दूसरी बात, आईना तथा परछाई। जिस प्रकार सुबह उठकर ईश्वर का नाम स्मरण करने से हमारा दिन शुभ होता है, उसी प्रकार ईश्वर का दर्शन करना तो कितना शुभ होगा। सुबह उठकर सबसे पहले स्वयं का या किसी अन्य व्यक्ति का चेहरा कभी नहीं देखना चाहिए। इसी कारण हमारे वास्तुशास्त्र में बेडरूम में आईना लगाने की मनाही की गई है। इसके बजाय यदि सुबह उठकर अपने इष्ट देव के दर्शन करें तो इससे निश्चित शुभ परिणाम होंगे। क्योंकि संयम कक्ष यानी बेडरूम में ईश्वर के फोटो लगाना भी वर्जित माना गया है। इसका उपाय यह है कि आप सुबह उठकर सबसे पहले अपने दोनों हथेलियों को आपस में जोड़कर उसके दर्शन करके अपने इष्ट देवता को याद करते हुए इस मंत्र को बोले, ओम कराग्रे वसते लक्ष्मी, कर मध्ये सरस्वती, कर मूले च गोविंद, प्रभाते कर दर्शनम। इस श्लोक का अर्थ है कि आपके घर के अग्रभाग में माँ लक्ष्मी का निवास है, मध्य में माँ सरस्वती और कर के मूल में परब्रह्म भगवान श्री कृष्ण गोविंद का निवास है।
तीसरी बात, कन्या का अपमान ना करे। कई लोगों की आदत होती है कि अपना सारा गुस्सा घर के महिलाओं और बच्चियों पर निकालते हैं, उन पर हाथ तक उठा देते हैं, लेकिन ये किसी भी दृष्टि से बिल्कुल भी सही नहीं है। सुबह उठकर सबसे पहले घर के किसी महिला का अपमान करना माँ लक्ष्मी का अपमान करना माना गया है। दिन के शुरुआत में आप लक्ष्मी का अपमान करेंगे तो लक्ष्मी आपके पास निवास करना पसंद नहीं करेगी। इसीलिए सुबह उठने के तुरंत बाद अपने मन पर स्वयं रखें और घर के किसी महिला को किसी भी प्रकार का अपशब्द ना कहे, नहीं तो ऐसा पुरुष को माँ लक्ष्मी के क्रोध का सामना करना पड़ता है। शास्त्रों में सुबह सुबह क्रोध करना भी अनुचित माना गया है। सुबह उठते ही क्रोध करने पर इसका असर मनुष्य के मन पर दिन भर रहता है और उसका कार्य में मन नहीं लगता। इसके साथ ही उसके जीवन में नकारात्मक ऊर्जा का प्रभाव बढ़ता है और व्यक्ति उन्नति करने के बजाय अधोगति करने लगता है। तामसी आहार तथा धूम्रपान ना करें। दोस्तों, जैसा कि हम जानते हैं कि हमारे आहार का हमारे मन, मस्तिष्क और व्यवहार पर गहरा प्रभाव पड़ता है। हमारा आहार जितना सात्विक और पौष्टिक होता है, हमारा व्यवहार भी उतना ही सौम्य होता है। सुबह के समय वैसे भी भरपेट और पौष्टिक नाश्ता करने की सलाह दी जाती है। उसमें भी यदि हमारे आहार में तामसी और बासी पदार्थ होंगे तो हमारा पूरा दिन प्रभावित हो सकता है। इसीलिए कभी भी सुबह तामसी या बासी आहार ना ले। हिंसा की तस्वीर ना देखे। वास्तुशास्त्र के अनुसार मनुष्य को सुबह उठने के तुरंत बाद किसी भी प्रकार के हिंसक तस्वीरें कभी नहीं देखनी। जैसे कि युद्ध, हिंसक पशु या हिंसक अस्त्र, इन चीज़ों को देखने से इनका नकारात्मक प्रभाव मनुष्य पर पड़ता है। उसका स्वभाव अत्यंत क्रोधित बनने लगता है। इसके साथ ही पशु पक्षियों को लड़ते हुए देखना भी अशुभ माना गया है। अगर घर से बाहर जाते हुए किसी को वाद विवाद करते देखे या किसी का झगड़ा होते हुए देखे तो उनके बीच में ना पड़े और ना ही उस झगड़े में किसी भी प्रकार से शामिल हो। उस झगड़े को दुर्लक्ष्य करके अपने कार्य की ओर निकल पड़े, नहीं तो उस वाद विवाद का नकारात्मक प्रभाव आपके जीवन पर भी पड़ सकता है। तो दोस्तों, ये थी वो कुछ कार्य जो मनुष्य को सुबह उठते ही नहीं करनी चाहिए। धन्यवाद।